में यह सुंचना है कि असंबली में हमारी तादार केसी बढ़ी जाए सिर्फ हमें खड़ा होना है हमारी नमबर शागे एक हमारा हाथ उठने वाला है और तू क्या भालए है असंबली मेंधेदात होना या मुक्के-भ 대한 की तेदात प्रेदना चाहरा रहा है ठीटू आज असम्बली के अंदर पूरा अगर एक भी हमारा बंदा आवाद उटा कर शेल की तरह गरशता है वैसे बंदे की जरौता है असम्बली के अंदर गुलबरगा सौच से बीजेपी जितना गुलबरगा रूलर से बीजेपी जितना और गुलबरगा नार से कांग्रेश जितन इनकी सोच का अंदाजा लगाई है, ये लोग पूरी जिंदकी अपने ड्यूटी के अंदर रिश्वत का हैं, आज ही उसी तरीकत से लोगों को गुम्राब कर रहा है। वीडियो वायराल हो रहा है गुलबरगा के अंदर, जो खतर से खिजर चंदा जो टीटू है, उसको गुलबरगा की हाकिकत नहीं मालूम, वो वहां से बैट कर वीडियो दालने से गुलबरगा में जो माहौल क्रेट करना चाह रहा है। क्या एक हम कोई नुमाइंदक यहां पर अगर चौक पर चौक पर ठहर के बोलने से, आवाज उठाने से, क्या हमारी लड़ाई हो सकती है? जी बिलकुल नहीं है। टीटू सोन आज, तू जो कह रहा है के चौरास्ते पर ठहरने से, अरे टीटू, चौरास्ते पर बोलने से तो तेरी फैमली सेफ है। अगर हम लोग चौरास्ते पर नहीं बोलेंगे तो तेरी फैमिली को दुनिया का प्रावलम आता है टीटू, तू तो खतर के अंदर बढ़े हुआ है, गुलबरगे के अंदर हम जैसे लोग चौरास्ते पर बोलने के वज़े से गुलबरगा सेफ है, हमें यह सुचना है कि अस मेर को मालूम होना चाहिए, आज असंबली के अंदर पूर्य अगर एक भी हमारा बंदा आवाज उटा कर शेर की तरह गरशता है, वैसे बंदे की जरौता है असंबली के अंदर, हिजाब के मामले में, हलाल कट के मामले में, सोंच टीटू, अभी भी अपने अलफाज वाप ठीटर है,